मैं राजकुमार बेचु मोरिशर्षे, मैं तीन स्कूल का मानेजर हूँ, जो प्राइमेरी है, प्राइमेरी और सेगंडरी स्कूल है ऑच स्कूल मेरी कोछा बेचे, मैं तो थोड़ा दीन से मुझे महसूस हो रहा था कि कुछ? प्रोब्लेम हो रहा ला मुझे स्पाइन का, तो वहां का डॉक्टर लोग से मिला देखाया वो लोग ने सब सर्वी किया, तो उन लोगी ने मुझे इसला दिया कि देखो, इंडिया जाओ, वहां पर ठीक डॉक्टर है, वहां पर आपका ठीट में जो अच्छी तरह से हो सकता तो अब उन लोकों के सला से मैंने एक दोस्ता मेरा जो का नाम था डॉक्टर जगेशर जो यहां पर अंबासी में रह चुके हैं, फोर्मा अंबासी में, तो उसने मुझे सला दिया कि देखो, ना रहना हुस्पिटल है, वहां पर जाकर अपना इलाज करा हूँ, डॉक्टर है जिसका नाम है राजेस कुमार वर्मा, सर्जरी 21 को आया, डॉक्टर से मिला, तो उसी दिन से मेरा सब ट्रीटमेट सुरू हो गया, सब अनालीस जितना है, सब सुरू हो गया डॉक्टर के सला से, तो डॉक्टर के मैंने बताया कि मुझे स्पाइन का प्रोब्लम है, तो वह जब चेक अप किया तो उसको दिखाए दी कि प्रोब्लम क्या है, तो अगले दिन वो ओपेरेशन सुरू कर दिया, मेरा वो जो सुरू कर दिया, तो उसी दिन से जब सुभे को अना डॉक्टर दो गंड़े में कुछ हो गया, तो शाम को बख़त में वो मैंने चलना सुरू क हूँ, और डॉक्टर ने मुझे खुब अच्छी तरह से देखा है यहां पर, और जितना लोगों का भी यहां मैं सुक्रिया करता हूँ, कि वो लोग मुझे अच्छी तरह से देखा है, और और मुझे यहां बहुत लोगों का जो है, वो सब लोग पसंद है, अब मैं ठीक ह तो रहा हूं अब मुझे कुछ आर एक दिन में मुझे मेरा डिस्चाज मिल जाएगा मैं वापस कोई जग में होटेन लाकर रहूंगा फिर मेरा टीटमेंट यहां पर रिकाद दुबारा हूंगा तो डॉक्तर से मिलूंगा मैं बहुत साटिस्पाइब हूं बहुत खूश मेर तो प्लॉक्षा निपरवाहर अम्रिका को मुझे बस यही कहना है यह मी सने परवाहर अमरिका मी अन्मिस्टर बेच्छ विए डिर्क्टर ओचेड किच्ट और प्रेमेरी आचेड स्कूल ओचेड सेक्टरी स्कूल ओक्या वे और फ्सकूल को तो दो तो दो थीज्टर 24 hours he was complaining and he was very very negative okay we have been to two clinics in mauritius but till now we didn't get any any like any anything that could have been positive for us then on the 6th of november i met dr jagisar who was our former ambassador in india okay we met him then he told me to watch up all the the all the reports which we have all the medicine he's taking so i watch up him and two days after he sent me the opinion of narayana hospital dr rajesh kumar verma the same day i went home after school i went in youtube i saw him that's the day i saw dr verma i was very very positive i made mr b to watch the small cd then we took a decision that we should come but nevertheless we were not still on holidays we were on holidays on the 18th of november so on the 20th we took our flight came here on the 21st since we arrived here we put our leg here i was very very positive i saw dr rajesh kumar verma in around 9 9 30 he talked to us and we started all the treatment till now i'm very positive and i recommend all those people who have this problem of spine just come to narayana hospital meet dr rajesh kumar verma me myself i have the problem was fine but till now he gave me all the medicine today itself he has prescribed the medicines and he told me in three months time you will be okay my dear don't think that you are already 54 years old that you won't be okay and he gave me a good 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 positive sign so